हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 17 अप्रैल 2019 और यह हमारी एक सौ उनतीसवीं क्लास है। ट्वेल्व इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके क्वेश्चन का आंसर जरूर देंगे। दोस्तों, आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जिसे आप सॉल्व जरूर करें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, MadhyaPradesh में किस महल में सिक्कों का इतिहास नामक प्रदर्शनी लगाई जाएगी? तो इसका सही ऑप्शन है गुजरी महल में। गुजरी महल में सिक्कों का इतिहास नामक प्रदर्शनी लगाई जाएगी। दोस्तों, गुजरी महल ग्वालियर किले में स्थित है। गुजरी महल संग्रहालय में विश्व धरोहर दिवस पर तीन दिवसीय प्रदर्शनी लगाई जाएगी। इस प्रदर्शनी में फ्री एंट्री रहेगी और इसमें छोटे बड़े आकार के सिक्के, गुप्तकालीन सिक्के, मुगलकालीन सिक्के, विक्टोरिया सिक्के, अंग्रेजों के सिक्के आदि के देख सकेंगे। दोस्तों, साथ ही सिक्कों से जुड़े दस्तावेज भी देख सकेंगे। तो दोस्तों, इस प्रदर्शनी के बारे में आपको इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जिले में neon run for democracy race आयोजित की जाएगी? जिसका सही ऑप्शन है जबलपुर। जबलपुर में neon run for democracy race आयोजित की जाएगी। नगर निगम और स्मार्ट सिटी कंपनी द्वारा यह रेस 20 अप्रैल को आयोजित की जाएगी। दोस्तों, अब बात आई है जबलपुर की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको जबलपुर के बारे में बता दें। जबलपुर को त्रिपुरी महाकौशल क्षेत्र के नाम से प्रसिद्ध है। MadhyaPradesh की सांस्कृतिक राजधानी जबलपुर को कहा जाता है। MadhyaPradesh का दूसरा सर्व सबसे बड़ा जिला है जबलपुर। दोस्तों, भारत का पहला झंडा सत्याग्रह जो 1923 में हुआ था, यह जबलपुर में ही किया गया था। मदन महल, संग्राम सागर, रानी दुर्गावती की समाधि, भेड़ाघाट, रूपनाथ अभिलेख और धुआंधार जलप्रपात, ये सभी पर्यटन स्थल हैं जबलपुर के। दोस्तों, भारत का प्रथम विकलांग पुनर्वास केंद्र जबलपुर में ही बनाया गया है। तो दोस्तों, इतना आपको जबलपुर जिले के बारे में याद रखना है। हाल ही में किस जिले में माइक्रो ऑब्जर्वर्स को प्रशिक्षण कराया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है मुरैना। मुरैना में माइक्रो ऑब्जर्वर्स को प्रशिक्षण कराया जाएगा। दोस्तों, लोकसभा चुनाव के सफल क्रियान्वयन के लिए प्रशिक्षण 21 अप्रैल से मुरैना में आयोजित किया जाएगा। जिला निर्वाचन अधिकारी और कलेक्टर प्रियंका दास इन माइक्रो ऑब्जर्वर की नियुक्ति करेंगे। दोस्तों, अब बात आई है मुरैना की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको मुरैना के बारे में बता दें। मुरैना जिले का नाम मोरों की बहुतायत के कारण मुरैना पड़ा है।
चंबल, क्वारी, असन जिले में प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदियाँ हैं। दोस्तों, नागाजी का मेला पोरसा मुरैना में ही लगता है। बामनौर में औद्योगिक केंद्र है और कोलारस में चीनी मिल बनाई गई है। दोस्तों, पहाड़गढ़ जो प्रौद्योगिक काल में छियासी गुफाएँ मौजूद हैं, यह भी मुरैना जिले में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको मुरैना जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में विश्व स्तरीय आईटीआई बनाया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है उज्जैन। उज्जैन में विश्व स्तरीय आईटीआई बनाया जा रहा है। इस आईटीआई में पाँच ट्रेड ओपन की जाएंगी, जिसमें लगभग 2500 विद्यार्थी एडमिशन ले सकते हैं। दोस्तों, आईटीआई सिंगापुर ने MadhyaPradesh गवर्नमेंट के साथ इसके प्रशिक्षण का अनुबंध किया है। दोस्तों, अब बात आई है उज्जैन की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको उज्जैन जिले के बारे में बता दें। उज्जैन क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है। भारत का ग्रीनविच, मंगल की जन्मस्थली और राजा चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य की राजधानी है उज्जैन। दोस्तों, सागर झील में न्याय स्थल उज्जैन में बनाया गया है। ब्रह्मगुप्त ने शून्य का प्रथम बार उपयोग उज्जैन में किया था। प्रत्येक बारह वर्षों में कुंभ मेला आयोजित किया जाता है। दोस्तों, भरथरी की गुफाएं उज्जैन जिले में ही स्थित हैं। महाकाल ज्योतिर्लिंग जो बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है, यह उज्जैन में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको उज्जैन जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने माई सर्कल सुरक्षा ऐप लॉन्च किया है? तो इसका सही ऑप्शन है एयरटेल। हाल ही में एयरटेल ने माई सर्कल सुरक्षा ऐप लॉन्च किया है। भारतीय एयरटेल और फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर यह ऐप लॉन्च किया गया है। इसका उद्देश्य संकट के समय महिलाओं की हेल्प करना है और महिला प्रॉब्लम्स में एसओएस अलर्ट के जरिए परिवार या पाँच सदस्य दोस्तों को ये मैसेज भेज सकती हैं। तो आपको याद रखना है, माई सर्कल सुरक्षा ऐप एयरटेल ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब हिमाचल दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है पंद्रह अप्रैल। हाल ही में पंद्रह अप्रैल को हिमाचल दिवस मनाया गया है। दोस्तों, पंद्रह अप्रैल को हिमाचल प्रदेश का उदय हुआ था, जिस कारण यह हिमाचल दिवस मनाया जाता है। हिमाचल भारत का पूर्णतः राज्य 25 जनवरी 1971 में बना था। इससे पहले ये केंद्र शासित प्रदेश था। यह भारत का अठारहवां राज्य बना था। दोस्तों, अब बात आई है हिमाचल प्रदेश की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह है हिमाचल प्रदेश को दर्शाती है। हिमाचल प्रदेश की स्थापना 25 जनवरी 1971 में की गई थी। गवर्नर है आचार्य देवव्रत, मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर और हिमाचल प्रदेश की राजधानी है शिमला। तो दोस्तों इतना आपको हिमाचल प्रदेश के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहम्मद इस्ताए हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है फिलिस्तीन। हाल ही में मोहम्मद इस्ताए फिलिस्तीन के प्रधानमंत्री बने हैं। दोस्तों फिलिस्तीन एक पश्चिमी एशिया का देश है। दोस्तों अब बात आई है फिलिस्तीन की, तो आपको मैप में फिलिस्तीन के बारे में बता दें। फिलिस्तीन की राजधानी है जेरूसलम और इसको स्वतंत्रता 15 नवंबर 1988 में मिली थी। आपको बता दें फिलिस्तीन की करेंसी है जॉर्डनियन दीनार और इजिप्शियन पाउंड। तो इतना आपको फिलिस्तीन के बारे में याद रखना है। दोस्तों ये जगह है फिलिस्तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कहाँ माई एम्बाई मेमोरियल ट्रॉफी आयोजित की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है सागर। हाल ही में सागर में एम्बाई मेमोरियल ट्रॉफी आयोजित की गई है। एमपी क्रिकेट एसोसिएशन द्वारा आयोजित की गई थी, जिसमें मध्य प्रदेश की बहुत सी टीमों ने भाग लिया है। नर्मदापुरम ने इंदौर को हराकर हाल ही में फाइनल जीता है। दोस्तों अब बात आई है सागर जिले की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको सागर जिले के बारे में बता दें। ऊधम सिंह द्वारा 1660 में स्थापित किया गया था सागर। मध्य प्रदेश का प्रथम विश्वविद्यालय, जिसे डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय कहा जाता है, यह सागर में ही स्थित है। मध्य प्रदेश का दूसरा पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज भी यहीं पर स्थित है। मध्य प्रदेश का प्रथम फॉरेंसिक लेबोरेटरी सागर में ही स्थापित की गई है। आफचंद की गुफाएं और नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य सागर जिले में ही स्थित है। दोस्तों गढ़पहरा जो प्राचीन सागर के नाम से जाना जाता है, यह दांगी साम्राज्य की राजधानी था। सागर में पद्माकर समारोह मनाया जाता है। तो दोस्तों इतना आपको सागर जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने निर्भय मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो इसका सही ऑप्शन है डीआरडीओ। हाल ही में डीआरडीओ ने निर्भय मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। इस सबसोनिक मिसाइल का परीक्षण उड़ीसा के चांदीपुर से किया गया है। यह मिसाइल क्षैतिज और लंबवत तरीके से उड़ान भर सकती है। 1000 किलोमीटर मारक क्षमता है और इस मिसाइल का यह छठवां परीक्षण था। दोस्तों अब बात आई है डीआरडीओ की, तो आपको इसके बारे में बता दें। डीआरडीओ का full form defence research and development organisation होता है। डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और हेड है जी सतीश रेड्डी। आपको डीआरडीओ का मोटो याद रखना है। इसका मोटो है बलस्य मूलम विज्ञानम। तो दोस्तों इतना आपको डीआरडीओ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आयोजित शतरंज रैपिड और ब्लिट्ज प्रतियोगिता में कौन चैंपियन रहे हैं? तो इसका सही ऑप्शन है सौरभ चौबे। सौरभ चौबे हाल ही में आयोजित शतरंज रैपिड और ब्लिट्ज प्रतियोगिता में चैंपियन रहे हैं। ये प्रतियोगिता सागर में आयोजित की गई थी। इसमें भोपाल के सौरभ पहले स्थान पर है, जबलपुर के चैतन्य दूसरे स्थान पर है और कटनी के अनुज तीसरे स्थान पर है। तो इन तीनों के बारे में आपको इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Street child cricket world cup का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है इंग्लैंड। इंग्लैंड में street child cricket world cup का आयोजन किया जाएगा। इसका आयोजन 30 अप्रैल से 9 मई के बीच किया जाएगा। इसमें भारत की ओर से दो टीमें हिस्सा लेंगी। इस वर्ल्ड कप में झुग्गी बस्तियों में रहने वाले बच्चे, गर्ल्स और बॉयज साथ खेलेंगे। दोस्तों, अब बात आई है इंग्लैंड की, तो आपको मैप में इंग्लैंड के बारे में बता दें। मैप में ये जगह इंग्लैंड को दर्शाती है। इंग्लैंड की राजधानी है लंदन, करेंसी है पाउंड और मोनार्च है एलिजाबेथ द्वितीय। तो इतना आपको इंग्लैंड के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने वर्चुअल रियलिटी केंद्र का उद्घाटन किया है? तो इसका सही ऑप्शन है सुनील लांबा। हाल ही में सुनील लांबा ने वर्चुअल रियलिटी केंद्र का उद्घाटन किया है। दोस्तों, सुनील लांबा नौसेना प्रमुख हैं। इस केंद्र को दिल्ली में स्थापित किया गया है। इस केंद्र के के द्वारा स्वदेशी युद्धपोत निर्माण की क्षमता में वृद्धि होगी। दोस्तों, यह भारत सरकार के मेक इन इंडिया कार्यक्रम के तहत बनाया गया केंद्र है। इस केंद्र पर युद्धपोत की डिजाइन, वजन, गुणवत्ता, हथियार आदि को बेहतर बनाया जाएगा। तो दोस्तों, इतना आपको इस वर्चुअल रियलिटी केंद्र के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए।